Jai Hind Dosto, आज हम क्लास सेवन्थ की आपकी सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो किताब है NCERT की, उसका chapter number nine a shirt in the market करेंगे। इंटरेस्टिंग चैप्टर होगा। इसमें हम जानेंगे दोस्तों आखिर एक Shirt की जर्नी कैसी होती है। एक Shirt कॉटन बनता है, फिर यार्न, फिर उसके बाद वीवर्स के पास जाता है वो कपड़ा बनने के लिए, फिर वो कपड़ा मर्चेंट को देता है, मर्चेंट आपका फिर गारमेंट एक्सपोर्टर्स को दे देता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस हम पूरा जानेंगे, लोग कौन-कौन से इन्वॉल्व होते हैं इन प्रोसेस में वो जानेंगे, आखिर इनइक्वालिटी कैसे एग्जिस्ट करती है, ठीक है, इन लोगों में, वो हम जानेंगे। एक कॉटन प्रोड्यूसर, फिर एक वीवर, मर्चेंट, फिर आपका गारमेंट एक्सपोर्टर, और जो एक फाइनल आउटपुट, आउटपुट आपका जो Shirt बिकने के लिए आपको दुकानों में मिल जाता है। ये हम पूरा प्रोसेस इसमें जानेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर होगा, मज़ेदार चैप्टर होगा। एंड नाइन्थ चैप्टर है आपका, इसके बाद सॉरी एट्थ चैप्टर है। इसके बाद सिर्फ आपका एक चैप्टर और बच जा-, बच जाता है, स्ट्रगल्स फॉर इक्वालिटी, ठीक है। इंटरेस्टिंग चैप्टर वो भी होगा, वो मैं आपका कल ले आऊँगा। कल के बाद आपकी social and political life of कह लीजिए या Civics की किताब आपकी ख़त्म, Civics की किताब आपकी खत्म हो जाएगी। उसके बाद history बच जाएगा, दो चैप्टर्स हैं वो भी हम कर लेंगे। उसके बाद हमें थोड़ा सा फोकस अपना World Geography पे डालना है, थोड़ा सा यार उसमें लेक्चर्स कम आ रहे हैं ना, तो मज़ा लीजिए बस लेक्चर का। A shirt in the market हम करेंगे। नए हैं तो यार Knowledge Castle को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम Saurav Raj है। आइए चलिए हम आगे अपना लेक्चर शुरू करें। A shirt in the market. This chapter tells the story of a shirt. It begins with the production of cotton and ends with the sale of the shirt. मैंने आपको बताया प्रोडक्शन ऑफ the cotton, ठीक है, कॉटन की प्रोडक्शन से लेके Shirt आखिर कहाँ बिकने तक जा रही, पूरी हम स्टोरी देखेंगे। We shall see the chain of a market links the producer of a cotton to the buyer of the shirt. ठीक है, एक चेन देखेंगे आखिर वो चेन कैसे क्रिएट होती है, ठीक है, एक कॉटन प्रोड्यूसर से फिर सेलर तक हम ये पूरी जर्नी देखेंगे। तो बहुत चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। और यहाँ पे एक और सबसे बड़ा क्वेश्चन जो है, जो आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, does everyone benefit equality from this? सबको क्या बेनिफिट होता है? क्या इक्वालिटी इनके बीच में एग्जिस्ट करती है? क्या सब अपना मुनाफा मारने पे तुले हुए हैं? सबको अपना अपना मुनाफा चाहिए कि ठीक है, जितनी कटौती कर सकते हो करो, चाहे वो ट्रेडर हो, चाहे वो जो आपका जो गांव में लोन देते हैं ज़मींदार हो। ये हम देखेंगे इसमें, इस चैप्टर में। चलिए शुरू करते हैं। A cotton farmer in Kurnool. Kurnool आपका कहाँ है? ये आंध्र प्रदेश में है आपका। तो इसके एक कॉटन फार्मर हैं स्वप्ना, उनकी हम स्टोरी देखेंगे, ठीक है। स्वप्ना जो है आपकी, ये एक फार्मर है, स्मॉल फार्मर है, इनके पास एक छोटा सा पीस ऑफ लैंड है जहाँ पे ये कॉटन उगाती हैं, ठीक है। The bolls of the cotton plant are ripe and some have already burst, so Swapna is busy picking cotton, ठीक है।
कॉटन की आपको पता है बॉल्स होती हैं, जब वो बर्स्ट करता है तभी उसमें से कॉटन निकलता है। आपको पता है बॉल टाइप की होती है, इमेज नहीं है शायद, आप इमेजिन कर लीजिएगा या गूगल पे सर्च कर लीजिएगा इमेज, वो बॉल टाइप की होगी आपकी कॉटन। कॉटन ऐसा नहीं होता कि आपने प्लांट उगाया फिर वो निकला और कॉटन आने लग गया, एक बर्स्ट बॉल टाइप की होगी, वो बर्स्ट होगा तब जाके उसमें से कॉटन निकलता है, ठीक है। The balls which carry the cotton in them do not burst open at all at once, so it takes several days to harvest the cotton. अब देखिए क्या होता है, ये जो बॉल्स होते हैं ना, जब बर्स्ट करते हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि भट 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 सारे एक ही साथ मतलब भटाक हो जाए, मतलब सब एक साथ फूटेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। हो सकता है कुछ कुछ करके वो फूटते हैं। तो इसमें क्या होता है कि हम ऐसा नहीं होता कि एक फूटा तो उसमें से कॉटन निकाल ले, जब तक सारे नहीं फूट जाते हैं तब तक हम उसमें से कॉटन नहीं निकालते हैं, ठीक है। जब सारे एक बार आपके बॉल्स फूट जाते हैं उसके बाद हम उसमें से कॉटन निकाल लेते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़ पता है क्या होती है दोस्तों, कि अगर जब आपकी कॉटन की देखिए हार्वेस्ट कर रहे हैं, कॉटन की जब हार्वेस्टिंग हो रही है तो उस टाइम पे बारिश नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपको भी पता है क्या हाल होगा उस कॉटन का, मतलब बर्बाद हो जाएगा सब, गीला हो जाएगा कॉटन, फिर फ़ायदा क्या है, है ना। तो बारिश नहीं होनी चाहिए ऐसा कहते हैं, और सही में ऐसा ही है। Once the cotton is collected, instead of selling it at the Kurnool cotton market, Swapna and her husband take the harvest to the local trader. अब देखिए क्या हुआ, जब एक बार कॉटन उनके पास कलेक्ट हो गया, कॉटन उन्होंने हार्वेस्ट कर लिया, तो उससे उन्हें बेचने कहाँ जाना था, कॉटन के, सॉरी, कुर्नूल के कॉटन मार्केट में जाना था। पर वो ऐसा नहीं करते, वो लोग कहाँ जाते हैं, स्वप्ना और उसका जो हस्बैंड था वो लोग जो सारा कॉटन है वो लेके किसके पास जाते हैं, लोकल ट्रेडर के पास। लोकल जो वहाँ का ट्रेडर होता है, ट्रेडर के पास जाते हैं। और क्यों जाते हैं ये हम देखते हैं। At the beginning of the cropping season Swapna had borrowed 2500 from the trader at a very high interest rate to buy seeds, fertiliser, pesticides for cultivation. अब देखिए बात ऐसी है ना, यहाँ पे पहले ही अगर आप देखिएगा जो स्वप्ना थी उसने क्या किया था कि 2500 रुपये उधार लिए थे। 2500 रुपये उधार किससे लिए थे, ट्रेडर से लिए थे। किसके लिए लिए थे, सीड्स के लिए, फर्टिलाइजर्स के लिए, पेस्टिसाइड्स के लिए, ठीक है, ताकि वो कॉटन अच्छे से उगा पाए, इन सब की चीज़ें, इन सब की ज़रूरत होती है। और 2500 रुपये लिए तो लिए, साथ ही साथ में ट्रेडर ने हैवी इंटरेस्ट लगा दिया, मतलब एकदम गजब का इंटरेस्ट रेट लगा दिया, तो और बर्डन बढ़ गया, ठीक है। At that time the local trader made Swapna agree to another condition, he made her he made her promise to sell all her cotton to him. और उसी टाइम पे देखिए उस ट्रेडर ने क्या दिमाग चला लिया, आपने कई मूवीज वगैरह में भी देखा होगा, ऐसे सीन्स देखने को मिल जाते हैं मोस्टली। मैंने देखा था यार, एक साउथ इंडियन मूवी थी, उसमें भी कुछ ऐसा सीन था, ठीक है, बस कॉटन का नहीं था, कुछ और था। तो उसमें ट्रेडर ने देखिए क्या दिमाग चला लिया, आपका स्वप्ना से कहा ठीक है मैं तुम्हें पैसे तो दूंगा, पर एक और कंडीशन है, तुम जो अपना कॉटन है वो मुझे ही बेचोगी, ठीक है। तो स्वप्ना एग्री कर जाती है, ठीक है। Cultivation of cotton requires high levels of inputs such as fertilizers and pesticides, and the farmers move have to incur heavy expenses on account of these. ठीक है, कल्टीवेशन देखिए कॉटन की जो कल्टीवेशन होती है ना, उसमें आपको हाई लेवल ऑफ इनपुट चाहिए होते हैं, जैसे देखिएगा फर्टिलाइजर्स चाहिए आपको, पेस्टिसाइड्स चाहिए, फार्मर्स की मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है, फार्मर्स जो उस पर काम करते हैं, हैवी एक्सपेंसेस ये मांगता है। Most often the small farmers need to borrow money to meet these expenses. अब देखिए क्या होता है ना, बैंक्स अगर वहाँ नहीं है, कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं है कि उन्हें लोन या गवर्नमेंट कोई ऐसी स्कीम नहीं है उस टाइम पे। अब तो काफ़ी सारी स्कीम्स है जहाँ पे फार्मर्स लोन ले सकते हैं लो इंटरेस्ट रेट पे, ठीक है। तो उसमें क्या है, इन लोग के पास कोई चारा नहीं बचता, ये लोग ट्रेडर के पास पहुंच जाते हैं मनी के लिए, क्योंकि इन्हें पैसे तो चाहिए, फर्टिलाइजर्स लेने हैं, पेस्टिसाइड्स लेना है, सीड्स लेने हैं, ठीक है। तो पैसे चाहिए, तो ये लोग क्या कहते हैं, करते हैं, ट्रेडर से जाके पैसे उधार ले लेते हैं। और फिर आपको पता ही है कि ट्रेडर इनकी क्या हालत करता है। At the trader's yard two of his man weigh the bags of cotton, ठीक है। अब ट्रेडर के यहाँ क्या हुआ, यार्ड पे दो लोग थे, उन्होंने नापा तोला किसको, कॉटन को नापा तोला at a price of fifteen hundred per quintal, और उसने कहा कि मैं आपको पंद्रह सौ पर क्विंटल दूंगा। The cotton fetches rupees छः हज़ार, और चार क्विंटल उन्होंने नापा, तो चार क्विंटल का कितना भाव पड़ गया, पंद्रह सौ इंटू चार, छः हज़ार रुपये। The trader deducts three thousand for repayment of loan and interest and pays Swapna three thousand. मतलब अगर देखिएगा ट्रेडर ने तीन हज़ार रुपये काट लिए, क्यों क्यों काट लिए, अब मैं आपको बताता हूँ। ट्रेडर ने तीन हज़ार रुपये ऐसे काट लिए कि आपके पच्चीस सौ रुपये तो उसने लोन दिया था, ठीक है, उसके बाद इंटरेस्ट भी लगाया था, तो इंटरेस्ट आपका पाँच सौ रुपये हो गया। अब आप सोच लीजिए कितना भयंकर इंटरेस्ट लगा था, गजब का इंटरेस्ट लगा था, चालीस परसेंट के आसपास मेरे ख्याल से इंटरेस्ट लगा था, क्योंकि छः महीने का ही तो कोर्स था, ठीक है, आपके छः महीने में इसकी कल्टीवेशन हो जाती है कॉटन की। तो तीन हज़ार रुपये ही सिर्फ मिले किसको, स्वप्ना को। तो स्वप्ना कहती है जनाब तीन हज़ार रुपये बस, ठीक है। तो ट्रेडर कहता है कॉटन is selling cheap, मतलब ठीक है, आप देखिएगा तो वो ट्रेडर कहता है कि कॉटन अभी इस टाइम पे सस्ता चल रहा है, अगर तुमको यकीन नहीं है तो जाओ कॉटन मार्केट में पता करके आओ, ठीक है। आई तो स्वप्ना कहती है I have toiled so hard for four months to grow this cotton. मतलब देखिए यहाँ पे फिर स्वप्ना देखिएगा क्या कहती है, मेरी इतनी मतलब हालत बुरी हो गई, इतनी गंदी मेहनत की है मैंने, इतनी मतलब मतलब मेरी बैंड बज गई, और आप क्या कह रहे हैं सिर्फ इतने ही पैसे देंगे, ठीक है, कितनी मेहनत लगती है कॉटन उगाने में। तो स्वप्ना कहती है you can see how fine and clean the cotton is this time, ठीक है। स्वप्ना कहती है आप देख सकते हैं इस टाइम पे कॉटन कितना बढ़िया हो रखा है। I had hope to get a much better price. Swapna कहती है कि मुझे उम्मीद थी कि आप कुछ तो अच्छा प्राइस दोगे, कुछ अच्छा दाम तो मिलेगा मुझे इस मेहनत का, मेरी इस कॉटन का जो मैंने प्रोड्यूस किया है, ठीक है, अपने खेतों पे कुछ तो मिलेगा, पर कुछ नहीं मिलता। तीन हज़ार रुपये में क्या गुजारा चलता है, तीन हज़ार रुपये में तो क्या बात कहें आप, इतनी मेहनत लग रही तीन हज़ार रुपये, उसके बाद पाँच सौ रुपये आपका देखिएगा तो इंटरेस्ट लग गया, गजब का इंटरेस्ट लगा दिया एकदम दबा दबा के, और उसके बाद तीन हज़ार रुपये मिल रहे हैं। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि इनइक्वालिटी आपको देखने को मिली, इनइक्वालिटी देखने को मिली। फिर यहाँ पे ट्रेडर आपको एक्सप्लॉइट करता हुआ दिख रहा है स्वप्ना को, ठीक है। ट्रेडर ट्रेडर क्या कहता है, अम्मा I am giving you a good price. Amma trader कहता है कि स्वप्ना को कि मैं तुम्हें अच्छा खासा प्राइस दे रहा हूँ। अदर जो ट्रेडर्स हैं वो इतना भी नहीं दे रहे हैं, जो बाकी ट्रेडर्स हैं वो इतना भी नहीं दे रहे हैं, मैं तो तुमको उससे भी ज़्यादा दे रहा हूँ। You can check at the Kurnool market if you do not believe me. अब देखिए क्या होता है ना, जब कोई चीज़ हम गलत कर रहे होते हैं ना, पता है कि गलत चीज़ कर रहे हैं, तो उसमें एक डायलॉग आपने कई बार सुना होगा कि यकीन ना हो तो तुम पूछ लो। अब सामने वाले को लगता है कि अगर हम कहेंगे यकीन ना हो तो पूछ लो, तो वो पूछेगा तो है नहीं, ठीक है, नहीं पूछेगा कि बुरा लग जाएगा सामने वाले। तो वैसे ही ये कहता है ट्रेडर कि तुम्हें यकीन नहीं तो जाओ कुर्नूल मार्केट जाओ और वहाँ जाके पूछ लो, तब तुम्हें यकीन होगा, ठीक है। तो स्वप्ना एंग्री तो हो जाती है, डोंट बी एंग्री, ठीक है, how can I doubt you, ठीक है। तो स्वप्ना कहती है कि अरे जनाब ट्रेडर को कि बुरा मत मानिए, मैं आप पे डाउट क्यों करूँगी, जबकि उसे पता था अंदर की घपलेबाजी कर रहा है, ठीक है। पर वो क्यों कहेगी, बताओ क्यों कहेगी? अगर वो कुर्नूल मार्केट में चली जाती तो ट्रेडर उसे बाद में अगर फ्यूचर में कभी पैसों की ज़रूरत पड़ती तो नहीं देता उसे पैसे, ठीक है। यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा है। तभी ट्रेडर ने कहा होगा कि जाइए कुर्नूल मार्केट में पता करके आइए अगर आपको यकीन नहीं है तो। ये डायलॉग बाजी मतलब देख रहे हैं, फंसाने के टेक्निक है यहाँ पे। I had only hope that we would earn enough from the cotton crop to last as a few month, ठीक है। इसने कहा था कि स्वप्ना ने कहा कि मुझे लगा, मुझे होप थी कि कुछ ज़्यादा अर्निंग होगी इस बार। Though Swapna knows that the cotton will sell for at least twenty, uh, eighteen hundred per quintal, she doesn't argue further. Swapna को पता था कि अट्ठारह सौ रुपये पर क्विंटल बिक रहा है आपका कॉटन, पर उसने फिर भी आर्ग्यू नहीं किया। क्यों नहीं किया मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ट्रेडर पावरफुल मैन था विलेज में, and the farmers have to depend on him. Trader powerful था मैन विलेज में, ठीक है, फार्मर्स उसी पे डिपेंड करते थे। किस लिए डिपेंड करते थे? लोन्स वगैरह चाहिए होता था। किसके लिए चाहिए होता था? कल्टीवेशन के लिए, not only for cultivation but also to meet other exigencies such as illness, children school fees वगैरह ये सब। मतलब किसी की तबीयत खराब है, पैसे नहीं है, पैसे ले लो ट्रेडर से जाके। बच्चे की स्कूल की फीस भरनी है, पैसे नहीं है, जाके ट्रेडर से ले लो। तो मतलब इन सब पे निर्भर थे ट्रेडर पे, तो किस वजह से, किस तरीके से उससे हम नाराज़ हो सकते थे, ठीक है। तो तभी स्वप्ना कहती है कि मुझे आप पर कोई डाउट नहीं है, गुस्सा मत कीजिए। ट्रेडर गुस्सा हो गया होगा। Also there are times in the year when there is no work and no income for the farmers, so borrowing money is the only means of survival, ठीक है। आधे से ज़्यादा देखिए काम तो होता नहीं है, कॉटन की कल्टीवेशन तीन चार महीने में हो गई, ठीक है, दो बार कर लेंगे तो आठ महीने, चार महीने मान लीजिए, उसके बाद बाकी के महीने क्या होगा, बैठे रहते हैं, कुछ होता होगा, बाकी के काम कर ले, पर पैसे की कमी होती है, तो उनके सर्वाइव करने के लिए उन्हें लोन्स वगैरह चाहिए होते हैं। तो इसके लिए ट्रेडर बहुत ज़रूरी हो जाता है, जो पावरफुल मैन बैठा हुआ है आपका विलेज में, ठीक है। तो हमें ये देखने को मिल रहा है स्टोरी में। तो यहाँ पे देखिएगा तो स्वप्ना सोचती है भाई इससे ज़्यादा तो मैं एज ए लेबरर काम करके कमा लेती, वेज लेबरर, ठीक है, जितना हमने कल्टीवेशन, कॉटन की कल्टीवेशन में कमाया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी सोचती है स्वप्ना। तो यहाँ पे भी आपको पार्ट, अ, देखना पड़ेगा कि कॉटन की कल्टीवेशन से हमने ये चैप्टर शुरू किया। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ठीक है, अब हम क्लोथ मार्केट की तरफ जाएंगे। चलिए, The cloth market of Erode. Erode आपका एक जगह है, कहाँ पे है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में आपका एक जगह है इरोड। यहाँ पे लिखा है ना, Erode bi weekly cloth market in Tamil Nadu is one of the largest cloth market in the world. Erode जो है आपका क्लोथ मार्केट है, जो वन ऑफ द मोस्ट देखिएगा तो लार्जेस्ट आपका क्लोथ मार्केट है, कहाँ पे? पूरी दुनिया में, ठीक है। A large variety of cloth is sold in this market. Large variety of cold, uh, cloth आपको यहाँ दिखता है बिकने के लिए। Cloth that is made by weavers in the villages around is also brought here for sale, ठीक है। क्लोथ आपको पता ही है कि वीवर्स बनाते हैं, ठीक है, जो विलेजेस वगैरह में होते हैं। यार्न बनता है पहले कॉटन से, फिर वो यार्न वीवर्स के पास जाता है, फिर वीवर्स उसको पावर लूम में की मदद से क्लोथ में तैयार करते हैं, जिस किसी भी तरह का क्लोथ हो सकता है, ठीक है। Around the market are offices of cloth merchants who buy this cloth. अब देखिएगा इस क्लोथ के अगर देखिए, मतलब इस क्लोथ जो मार्केट आपका इरोड, इसके आसपास आपको कई ऑफिसेज वगैरह दिखेंगे क्लोथ मर्चेंट्स के, जो क्या करते हैं, जो ये वीवर्स आते हैं अपना, अ, कपड़े बेचने देने, तो वो खरीदते हैं इन कपड़ों को। Other traders from many South Indian towns also came and purchase cloth in this market. काफ़ी सारे साउथ इंडियन ट्रेडर्स जो होते हैं वो यहाँ से आते हैं अपने क्लोथ वगैरह परचेज करने। One on market days you would also find weavers bringing cloth that has been made on order from the merchant. अब देखिए ऑन मार्केट डेज, अगर मार्केट के दिनों में अगर आप देखिएगा, कुछ वीवर्स आते हैं जो अपना क्लोथ होता है वो मर्चेंट्स को देते हैं जो पहले ही ऑर्डर पे बन चुका है, यानी ऑर्डर पे बन चुका है, यानी एक अमाउंट उन्होंने फिक्स कर लिया होगा, ठीक है, एक फिक्स कर लिया होगा और फिर वीवर्स को वो दे देंगे। These merchant supply cloth on order to garment manufacturers and exporters around the country. अब ये मैन्युफैक्चर मर्चेंट जो होते हैं बिचौलिए होते हैं, बिचौलिए मतलब वीवर्स बना के देंगे इन्हें, फिर ये मर्चेंट्स के पास आएंगे, मर्चेंट्स एक्सपोर्टर्स को आपको ये दे देंगे, ठीक है, जो गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स या एक्सपोर्टर्स हैं उनको दे देंगे, बांट देंगे, सप्लाई कर देंगे कपड़े। They purchase the yarn and give instructions to the weavers about the kind of cloth that is to be made. अब ये क्या करते हैं मर्चेंट्स, क्या करते हैं, ये, अ, आपका यार्न खरीदते हैं जो कॉटन से बनता है, ठीक है, यार्न खरीदते हैं और फिर इन, अ, वीवर्स को दे देते हैं, वीवर्स को दे देते हैं और उन्हें इंस्ट्रक्ट कर देते हैं, इंस्ट्रक्शंस दे देते हैं कि आपको किस प्रकार के कौन कौन से कपड़े बनाने हैं, साड़ी के लायक कपड़े बनाने हैं, ठीक है, कुर्ता पजामा लायक कपड़े बनाने हैं, फिर आपका थ्री पीस जो होता है उसके लायक कपड़े बनाने हैं। तो ये सब आपका बता देते हैं। कौन बता देते हैं यहाँ पे, जो आपके मर्चेंट्स होते हैं। In the following example we can see, अब हम देखेंगे एक फॉलोइंग एग्जाम्पल नीचे एग्जाम्पल में, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आपको यहाँ पे एक दिख रहा होगा मर्चेंट का शॉप, यहाँ पे आके ये कपड़े वपड़े बना के दे रहे होंगे। ये आपका है पावर लूम, पावर लूम आपको इस तरह से कुछ दिखता है, ठीक है। Putting out system, weavers produces cloth at home. अब वीवर्स की हम थोड़ी सी यहाँ पे स्टोरी जानेंगे। The merchant distributes work among the weavers based on the orders he has received for cloth. अब मर्चेंट क्या करता है, उनको, अ, कोई ऑर्डर मिला होगा, क्योंकि आपको क्लोथ मैन्युफैक्चरर ने कुछ बोला होगा कि हमें भाई साहब इतने कपड़े चाहिए, इतने शर्ट पैंट चाहिए, ठीक है, इतने कपड़े चाहिए, तो मर्चेंट के पास ऑर्डर आया, मर्चेंट ने क्या किया, वही ऑर्डर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बहुत सारे वीवर्स में कि आपको बनाना है ये, ठीक है, यार्न दे दिया उन्हें। The weavers get the yarn from the merchant and supply him the cloth. Weavers क्या करते हैं, यार्न लेते हैं मर्चेंट से और सप्लाई कर देते हैं उन्हें cloth.
For the weavers this arrangement seemingly has two advantages. Weavers के लिए देखिए यहाँ पे दो एडवांटेजेस हैं, यहाँ पे तो एडवांटेजेस बताएंगे, अभी डिसएडवांटेज भी बहुत है, पर एडवांटेजेस देखिए क्या है। The weavers do not have to spend the money on the purchase of yarn. Weavers को अपना पैसा नहीं खर्चना पड़ता किस पे, यार्न पे। Also the problem of selling. अब देखिए एक तो यार्न पे उन्हें पैसा नहीं खर्चना पड़ता, किसको, वीवर्स को जो क्लोथ बनाते हैं, और सेलिंग वगैरह के चक्कर में उन्हें नहीं पड़ना कि फिनिश्ड क्लोथ बन गया उसको सेल वगैरह करने का उन्हें चक्कर है, तो इन सबसे मतलब नहीं, वो अपना हेडेक है, किसका, मर्चेंट का अपना हेडेक है। Weavers know from the outset that, uh, what cloth they should, uh, make and how much of it uh, it is to be woven. यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वीवर्स को पहले इंस्ट्रक्ट कर दिया जाता है कि आपको किस प्रकार के आपको क्लोथ वगैरह बनाने हैं। However, this dependence on the merchants both for raw material and markets means that the merchants have a lot of power. ठीक है, अब यहाँ पे मर्चेंट्स के बाद क्या हो जाती है ना, बहुत सारी पावर हो जाती है, क्योंकि उनके पास रॉ मटेरियल्स भी डिपेंड करते हैं वीवर्स उन पे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको मर्चेंट्स की बहुत सारी लॉट पावर देखने को मिलती है। बिचौलियाँ हैं ना, तो बिचौलियाँ हैं तो अपना प्रॉफिट तो मार्जिन रखेंगे ही, उसके बाद ही वो कुछ करते हैं, सोचते हैं। They give orders for what is to be made and what, what pay a very low price for making the cloth. अब देखिए इनको ऑर्डर्स दे देते हैं, ठीक है, वीवर्स को, और बहुत कम पैसे देते हैं क्लोथ बनाने के, ज़्यादा पैसे नहीं मिलते हैं इन्हें क्लोथ बनाने के। The weavers have no way of knowing who they are making the cloth for और at what price it will be sold. ठीक है, वीवर्स को नहीं पता होता कि वो क्लोथ आखिर किसके लिए बना रहे हैं, क्योंकि मर्चेंट्स खुद तो पहनेगा नहीं वो कपड़े, ठीक है, लुंगी की तरह नाप लिया या खुद साड़ी बना के पहन ले, ठीक है, साड़ी के कपड़े तो चलो साड़ी बनाएंगे थ्री पीस, नहीं वो बागे बेचेगा गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स या एक्सपोर्टर्स हैं उन्हें। ठीक है, अब वीवर्स को ये भी नहीं पता होगा, पता होता कि जो मर्चेंट है वो जब बेचेगा तो कितने पैसों पे बेचेगा, कुछ नहीं पता होता। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ रहेगा, तभी तो कह रहे हैं कि मर्चेंट्स के बाद बहुत सारी पावर आ जाती है। At the cloth market, the merchants sell the cloth to the garment factories. In this way, the market works more in favor of merchants. इस तरीके से आप देखिएगा तो ये मर्चेंट्स की तरफ आपको फेवर करता हुआ दिखता है मार्केट, जिसमें वीवर्स को कुछ अता पता ही नहीं है क्या करो, कपड़ा किसके लिए बना रहे हैं, कितने में कपड़ा बिक रहा है। यहाँ पे मर्चेंट्स बैंड बजाए जा रहे हैं वीवरों की। ठीक है, तो यहाँ पे हम और देखेंगे आगे। Weavers invest all their savings और borrow money at high interest rates to buy looms. अब देखिए क्या होता है ना, पावर लूम्स होते हैं, पावर लूम्स होते हैं, लूम्स होते हैं जिनसे कपड़ा बनता है आपका, जल्दी बन जाता है, मशीन होती है। तो उन लोगों को क्या करना, वीवर्स को क्या करना पड़ता है, बोरो मनी, पैसे उधार लेने पड़ते हैं, इंटरेस्ट भी देना पड़ता है उस पर अलग से। ठीक है, ऑल their savings हो गया, फिर हाई इंटरेस्ट लगता है उन पावर लूम्स को बना, अ, खरीदने में। ईच लूम जो आपका एक लूम जो होता है वो करीबन बीस हज़ार रुपये का पड़ता है। So small weaver with two looms has to invest forty thousand. तो जो एक छोटा सा वीवर जो आपका है चार, अ, है, उसको दो लूम्स खरीदने पड़ेंगे पावर लूम्स, और उसके लिए कितने देने पड़ेंगे उसे, चालीस हज़ार रुपये प्लस इंटरेस्ट अलग से जोड़ लीजिएगा। ठीक है, the work on these looms can not be done alone.
ठीक है, अब इन लूम्स पे वर्क अकेले तो होगा नहीं, तो दो तीन जने पूरी फैमिली मिलके काम करती है। यहाँ पे दिख रहा है ना, ये लोग मिलके काम कर रहे हैं, कपड़ा तैयार कर रहे हैं। ठीक है, the weaver and other adult member of his family work up to twelve hours a day to produce a cloth. ठीक है, वीवर जो होता है और उनकी फैमिली के जो अन्य अडल्ट मेंबर होते हैं वो लोग बारह घंटे लगभग काम करते हैं, किसके लिए? सिर्फ क्लोथ बनाने के लिए। For all this work they earn about thirty five hundred per month. अब देखिएगा, for all this work they earn about thirty five hundred per month, पैंतीस सौ रुपये महीने कमाते, इतना कम। अब आप सोच रहे हैं पैंतीस सौ ये तो सपना से भी ज़्यादा है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए क्या चालीस हज़ार उन्होंने इन्वेस्ट किया पावर लूम्स में। पैंतीस सौ को आप बारह से इंटू कर लीजिएगा, महीने का मान के चलें तो बयालीस हज़ार, बयालीस हज़ार में चालीस घटा देंगे तो दो हज़ार बच गया। अब दो हज़ार रुपये आप साल की इनकम कमा रहे हैं। ठीक है, <laughs> आप सोचेंगे दो हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये साल की, मतलब बताओ। वीवर्स की यहाँ पे बैंड बजा रखी थी मर्चेंट्स ने, कुछ पैसे मिलते ही नहीं थे, इनकी तो हालत बुरी हो रखी थी। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिल रहा है, है ना, यहाँ पे हमें ये देखने को मिला ना। The arrangement between the merchant and the weavers is an example of putting out system. इस अरेंजमेंट को हम देखिएगा पुटिंग आउट सिस्टम कहते हैं, समझ लीजिए। We, uh, whereby the merchant supplies the raw material and receive the finish product. Raw material supply करता है वीवर्स को, फिनिश प्रोडक्ट ले लेता है। ठीक है, it is prevalent in the weaving industry in most regions of the India. ये वीविंग इंडस्ट्री में आपको ये देखने को लगातार मिलता जाएगा, ज़्यादातर आपको रीजन्स जो भारत के हैं उसमें, जब तक ये चीज़ नहीं आई। वीवर्स ने क्या किया, वीवर्स का दिमाग खराब हो, कहा कि ये तो भाई हमारी बैंड बजाए जा रहे हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये प-, थोड़ा सा आपका जो बॉक्स है एनसीईआरटी होगी तो आप पढ़ लीजिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा वीवर्स की सिचुएशन कितनी खराब हो चुकी थी। We have seen that the weavers are paid very little by the merchant under the putting out system. Putting out system के तहत देखिएगा तो मर्चेंट बहुत कम पे करते थे। किसको पे कम करते थे? वीवर्स को। Weavers cooperatives are one way to reduce the independent dependence on the merchant and to earn higher income for the weavers. अब देखिए कोऑपरेटिव्स क्या होता है, कोऑपरेटिव्स होता है कि मान लीजिए एक ही फील्ड के जब बंदे हैं, काफ़ी सारे बंदे लोग हैं, वो एक साथ आ गए, वीवर्स हैं तो वीवर्स ने अपना एक, अ, कुछ वीवर्स थे उन्होंने एक ग्रुप सब बना लिया तो एक वीवर कोऑपरेटिव बन गई। ठीक है, तो कोऑपरेटिव ये होता है सारे एक ही जो, अ, वेराइटी, मतलब एक ही तरीके के जो काम करने वाले लोग हैं वो एक साथ आ जाते हैं। In a cooperative people with common interest, common interest है, वीवर्स का कॉमन इंटरेस्ट है, केम टुगेदर, और इसके तहत क्या होता है ना कि डिपेंडेंस कम हो जाती है वीवर्स की। ठीक है, तो वीवर्स का चांस होता है कि वो हायर इनकम अर्न कर सकें। In a cooperative people with common interest come together and work for the mutual benefit. ठीक है, अब म्यूचुअल बेनिफिट के लिए देखिए सारे इन लोग के इंटरेस्ट सेम ही होते हैं, तो एक साथ आते हैं और सब अपनी मतलब बेनिफिट, म्यूचुअल बेनिफिट के लिए काम करते हैं। In a weavers cooperative the weavers from a group and take up certain activities collectively. They produces yarn from the yarn dealer, they procure yarn from the yarn dealer and distribute its among the weavers. ये लोग क्या करते हैं, कोऑपरेटिव जो होते हैं यान खरीद लेते हैं सीधे यान डीलर से और सारे वीवर्स में बांट देते हैं। The cooperative also does the marketing, so the role of the merchant is reduced and weavers get a fair price on the cloth. अब देखिए क्या होता है, यहाँ पे आपका गेम ही चेंज हो गया, कोऑपरेटिव बन गया, यान इन्होंने डायरेक्ट खरीद ली। पहले यान कौन देता था, मर्चेंट देता था वीवर्स को, तो यान इन्होंने डायरेक्ट यान डीलर से खरीद लिए। उसके बाद कोऑपरेटिव ने क्या किया, ये लोग खुद अपनी मार्केटिंग करने लग गए। मार्केटिंग की तो ये लोग क्या हुआ, मर्चेंट को जो लोग बना, जो कपड़ा बना के देते थे, अब उसकी भी प्रोसीजर हट गई, अब लोग अपना कपड़ा खुद दे सकते हैं, बेच सकते हैं, ठीक है। तो उससे इनको प्राइस भी ज़्यादा मिलेगा, इनकम भी ज़्यादा होगी, और फिर आप समझ सकते हैं मर्चेंट की बैंड बच जाएगी, मर्चेंट्स बीच में रहेंगे ही नहीं जब सब चीज़ यही कर लेंगे। तो ये अच्छा एक बात थी। At times the government helps the cooperatives of buying cloth from them at a reasonable price. कभी कभी बार तो गवर्नमेंट भी हेल्प कर देती है इनकी। अब देखिएगा एग्जांपल यहाँ पे, Tamil Nadu government runs a free school uniform programme. Tamil Nadu government free school uniform programme run करती है अपने स्टेट में। The government procedure for cloth for this programme for, uh, the, uh, from the powerloom weavers cooperatives. अब देखिए जो बच्चों के लिए जो कपड़े हैं फ्री स्कूल यूनिफॉर्म प्रोग्राम के तहत जो क्लोथ, uh, गवर्नमेंट खरीदती है, बाय करती है, वो इन्हीं कोऑपरेटिव से खरीद लेती है, ठीक है। Similarly the government buys cloth from the handloom weavers cooperatives and sell it through the stores known as Cooptex, ठीक है। अब जो कपड़े गवर्नमेंट खरीदती है इन लोग से, क्लोथ मान लीजिए कोई और अलग कपड़े, तो इन लोग को ये सेल कर देती है। एक वेबसाइट है आपकी कॉपटेक्स करके एक वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, गूगल पर सर्च मार लीजिएगा। You might have come across one of these stores in your town, ठीक है। कॉपटेक्स होता है, फिर आप जाके इस पर कपड़े जैसे खरीदते हैं वैसे खरीद सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये आपको यहाँ पे वीवर्स की कोऑपरेटिव देखने को मिलती है। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। ये आपको देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपको कुछ गर्ल्स दिख रही है, बटन लगाते हुए आपको इसमें दिख जाएंगे, बटन लगा रही हैं, ठीक है। अब अगर हम आगे चलें तो आपने वीवर्स के बारे में जान लिया, स्वप्ना के बारे में जान लिया। अब वहाँ पे आपने भी देखा कि थोड़ी इनइक्वालिटी उनके बीच एग्जिस्ट करती है, कम कमाते हैं, कोऑपरेटिव्स बनते हैं वीवर्स के, ऐसे नहीं है कि आपको सिर्फ वीवर्स के कोऑपरेटिव्स देखने को मिलेंगे। काफ़ी सारी बड़ी बड़ी, आपको अगर मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आपको कमेंट सेक्शन में भारत की जो टॉप फाइव कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस है ना, कोऑपरेटिव्स है ना, उनके नाम बताने हैं, ठीक है, ठीक है। अब आप एक क्वेश्चन पूछूंगा मैम, अमूल जो है आपका, अमूल दूध पीते ही होंगे, बताइए कमेंट सेक्शन में कि वो कोऑपरेटिव है या नहीं है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, आप बताइएगा, थोड़ा सा पता रहना चाहिए। तो क्वेश्चन है, बताइएगा आंसर। अब चलिए हम आगे देखेंगे। तो government exporting factory near Delhi, sorry government कह दिया मैंने, सॉरी सॉरी माफ कीजिएगा, the garment, garment sorry government कह दिया था, the garment exporting factory near Delhi, ठीक है। गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री आपके नई दिल्ली में, नियर दिल्ली, वहां पे हम देखेंगे इनका क्या चक्कर है। The Erode merchant supplies the cotton cloth produced by the weavers to a garment exporting factory near Delhi. अब देखिए इरोड में क्या होता था, जो मर्चेंट, मर्चेंट को जो कपड़े मिलते थे वो क्या करता था मर्चेंट, इन जो गारमेंट, अ, एक्सपोर्टिंग जो फैक्ट्री है नियर दिल्ली, इनको बेच देता था, ठीक है, बेच देता था किसको, इन गारमेंट फैक्ट्रीज को।
The garment exporting factory will use the cloth to make shirt. अब ये जो गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री थी, ये लोग क्या करते थे, ये जो कपड़े आए हैं तो इनसे वो लोग Shirt बनाते थे, टी Shirt बनाते थे, फिर साड़ी, सूट, कुछ भी बनाना हो, पजामा कुर्ता बनाते थे ये अपना, ठीक है। The shirt will be exported to foreign buyer. और फिर ये जो Shirt था, ये जो एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री है, किसको एक्सपोर्ट कर देते थे, फॉरेन प्लेयर्स को, फॉरेन बायर्स को। Among the foreign buyers are business person from the US and Europe who run a chain of stores. और फिर ये देखिए फॉरेन बायर्स को जब बेचते थे तो यूएस एंड यूरोप में आपको जो काफ़ी सारे बिजनेस पर्सन देखेंगे, काफ़ी सारे आपको एक स्टोर चलाते हुए देखने को मिलेंगे, ठीक है, chain of stores. These large stores do business strictly on their own term. अब ये जो बड़े बड़ी जो कंपनी है, बड़े बड़े जो बिजनेसेस हैं, बड़े बड़े जो आपके यहाँ पे जो कंपनियाँ हैं, जैसे ज़ारा का एग्जांपल ले लीजिए, ज़ारा इतना बड़ा नाम है, उसके भी आपको कपड़े यहीं से इंडिया से बन के जाते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे, और कितने महंगे मिलते हैं, यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा स्ट्रिक्टली। और ये जो बड़ी बड़ी बिजनेसेस हैं ये स्ट्रिक्टली अपने ही टर्म्स पे सारा चीज़ चाहती है कि भाई हमें मैक्सिमम प्रॉफिट हो, ठीक है, हमें जहाँ प्रॉफिट मिलेगा। क्यों? अब ये जो फॉरेन प्लेयर्स बायर्स हैं, अब ये क्या करेंगे, एक जना तो एक्सपोर्ट कर नहीं रहा दिल्ली वाला बंदा, इंडिया में कितने सारी आपको एक्सपोर्टिंग फैक्ट्रीज देखने को मिलेंगी गारमेंट की, तो वो भग जाएगा, कहेगा मैं इधर जा रहा हूँ। फिर इंडोनेशिया साइड में भी है, फिर बांग्लादेश में भी है, वो कहेगा हम चले उसमें, चलो बांग्लादेश चलेंगे, उधर चलेंगे हम, यहाँ पर इंडिया में महंगा मिल रहा है। तो सारे उनकी टर्म्स होते थे। और टर्म्स क्या होंगी, मोस्टली एक टर्म जो आपकी जितनी भी टर्म्स ये बता रहे हैं, एक ही चीज़ घूम फिर के आती है कि भाई हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट होना चाहिए इन फॉरेन बायर्स का जो, ठीक है, जो हम कपड़े लास्ट में सेल करेंगे तो हमें अच्छा खासा मुनाफा होना चाहिए। तो मेन मोटिव तो इनका यही है। They demand the lowest prices from the supplier, <laughs> वही जो मैंने कहा था, ठीक है, लोएस्ट प्राइसेस डिमांड करते हैं कि नहीं यार हम आपसे इतने में ही, अब कहेंगे कि वही कि 400 का सामान 300 में बेच देंगे, अब बेचना तो है ही, ठीक है। In addition they set high standards for quality, और एक प्राइस भी कम, ऊपर से स्टैंडर्ड भी हाई सेट कर देते हैं कि क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, और टाइमली डिलीवर होना चाहिए, एकदम टाइमली डिलीवर होना चाहिए, वरना हम चले चलो। तो सारे एक्सपोर्टर कहते हैं नहीं नहीं हम दे देंगे आपको, एकदम क्वालिटी देंगे और टाइमली डिलीवर कर देंगे, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। एनी डिफेक्ट्स और delays in delivery is dealt with strictly, ठीक है। अब कोई भी डिफेक्ट आता है प्रोडक्ट में या डिले हो जाती है तो कहेगा डिलीवरी कैंसिल, मतलब डिलीवरी में तो मतलब डील कैंसिल, अब हम नहीं करेंगे आपके साथ, कपड़े नहीं लेंगे। So the exporter tries his best to meet the condition set by these powerful buyers. अब एक्सपोर्टर जो होता है वो अपना बेस्ट दे देता है कि सारी इनकी जो कंडीशन है बायर्स की, पावरफुल जो बायर्स है, पावरफुल शब्द यूज़ किया जा रहा है यहाँ पे, इस पे बार बार आप गौर कर सकते हैं, ठीक है। पावरफुल, पावरफुल ही है यार, एकदम बैंड बजा दी एक्सपोर्टर्स की। एक तो अपने स्टैंडर्ड्स पे काम करवा रहे हैं पूरी तरीके से, और जायज़ भी है यार, कोई भी बिजनेसमैन होता है वो अपना मैक्सिमम प्रॉफिट ही खोजता है, ठीक है।
अपनी कंडीशन पे तो एक्सपोर्टर अपना बेस्ट देते हैं, अपना बेस्ट देते हैं कि ये ऑर्डर पूरा हो जाए। चलिए आगे चले हम। Faced with such pressures from the buyers, the garment exporting factories in turn try out cost cut. ठीक है, ट्राई टू कट कॉस्ट। अब क्या होता है, जब ये प्रेशर पड़ता है बायर से तो गारमेंट एक्सपोर्टिंग जो फैक्ट्रीज होती हैं ये क्या करती हैं, cost cut, cost cutting method अपनाती हैं। कैसे अपनाती हैं, लोएस्ट वेजेस। वर्कर्स जो होते हैं they get the maximum work out of the workers at the lowest possible. अब ये लोग क्या होती हैं, गारमेंट फैक्ट्रीज कहेंगी कि अपने जो वर्कर्स होते हैं उनसे एक तो बेस्ट पॉसिबल निकलवा लो, मतलब जितना से जितना काम निकलवा सकते हो उतना निकलाओ, अब बदले में पैसे इतने दे दो कि बंदे की हालत बुरी हो जाए, मतलब गुजारा ही ना चल पाए, चल पाए, ठीक है, बहुत कम दाम दो। This way they can maximise their own profits and also supplying the garments to foreign buyers at a cheap price. ठीक है, इसके तहत क्या होता है, अब देखिए बायर्स जो हैं पावरफुल बायर्स इन्हें पैसे दे नहीं रहे, अब इनका दिमाग चलेगा, इनको भी प्रॉफिट कमाना है, तो ये लोग क्या करते हैं, वेजेस काट लेते हैं, वेजेस कम कर देते हैं, ठीक है, लोएस्ट लो वेजेस कर देते हैं वर्कर्स के, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ओन प्रॉफिट्स, अपना भी प्रॉफिट बचाना है ना इन लोग को, तो उसके तहत वेजेस काट देते हैं। तो यहाँ पे ये बात कही गई है, the Impex garment factory है सेवेंटी वर्कर्स, इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री है सत्तर वर्कर हैं, most of them are women, ज़्यादातर इनमें कौन है, महिलाएं हैं। Most of these workers are employed on a temporary basis, ज़्यादातर जो होता है ना ये लोग परमानेंट रखते भी नहीं है, ठीक है, जब भी मन चाहे चलो भगो यहाँ से, निकाल देते हैं, ठीक है। और लोग काम भी करते हैं क्योंकि उन्हें ज़रूरत है, कुछ तो पैसे मिलेंगे, भले ही उनको ज़्यादा पैसे ना मिले। तो most of the workers are temporary basis, ज़्यादातर वर्कर्स आपको टेम्पररी बेसिस पे देखने को मिलेंगे। This means that whenever the employer feels that a worker is not needed, the worker can be asked to leave. भगो यहाँ से। अगर एम्प्लॉयर को लगता है कि यहाँ पे वर्कर जो है उनका किसी काम का नहीं है, कुछ कर नहीं रहा है, पैसे बर्बाद हो रहे हैं, कुछ कर नहीं रहा, निकालना है, कैसे भी निकालना है, निकाल देगा उसे, चलो यहाँ से जाओ, तुम्हारी नौकरी आज से ख़त्म, क्योंकि टेम्पररी बेसिस पे है। Workers wages are fixed according to their skills, workers की जो वेजेस होती है फिक्स्ड होती हैं उनकी स्किल्स के आधार पे। The highest paid among the workers are tailors, जो हाईएस्ट पेड जो होते हैं वर्कर्स में उनके पास जो होता है उसमें आपको देखिएगा तो टेलर्स को तीन हज़ार रुपये मिलता है पर मंथ। अब तीन हज़ार रुपये भी कुछ ज़्यादा नहीं है, पर तीन हज़ार रुपये टेलर्स को सबसे ज़्यादा मिलता है per month. Women are employed as helpers for thread cutting. Womens को क्यों रखते हैं, बटन लगाना हो, ठीक है, बटन वटन लगाना हो, थ्रेड कटिंग करनी हो, ठीक है, आयरनिंग करनी हो, पैकेजिंग करनी हो, तो ये सब काम के लिए आपको वुमेन्स की जरूरत पड़ती है। These jobs have the lowest wages, और इन कामों की वेजेस होती है ना के बराबर, ठीक है, इन जॉब्स की वेजेस होती है ना के बराबर। Payment to workers per month, payment देखिए कैसे कैसे मिलती है इन लोगों को, ये भी हम देख लें। तो टेलर को तीन हज़ार रुपये पर मंथ, आयरन के लिए डेढ़ रुपये पर पीस, पर पीस अगर Shirt वर्ट है तो आयरन करने के लिए डेढ़ रुपये, चेकिंग करने के लिए दो हज़ार चेकर जो होते हैं, थ्रेड कटिंग एंड बटनिंग के लिए पंद्रह सौ रुपये, बताओ पर मंथ, तो कितना कम है ना, बताओ, बहुत कम है, अच्छी बात नहीं है।
अब यहाँ तक आपने देख लिया, हमने देख लिया कॉटन कैसे उगता है, स्वप्ना की स्टोरी देखी कुन्नूर की, फिर रोड मार्केट में देखा, वीवर्स की कंडीशन देखी, वीवर्स ने कोऑपरेटिव्स बनाया वो जाना, फिर गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री जो आपकी दिल्ली में है वो देखा, बायर्स कैसे बैंड बजा रहे हैं, अपनी शर्तों पे काम करवा रहे हैं क्योंकि उन्हें भी मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए। अब मैक्सिमम प्रॉफिट वो तो कमा लेंगे, पर यहाँ पे जो गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री में जो मालिक है उसको भी प्रॉफिट चाहिए, तो वो क्या करेगा, वो वेजेस कम कर देगा अपने यहाँ के वर्कर्स की, ठीक है, टेम्पररी बेसिस पे वर्कर्स को रखेगा, टेलर को ज़्यादा पैसे मिलेंगे, बाकियों को कम मिलेंगे, बाकी ज़्यादातर आपको वुमेन्स देखने को मिलेंगे और सब टेम्पररी बेसिस पे हैं। तो ये था आपका एक ओवर, देखिएगा अब तक आपका चैप्टर। अब लास्ट टॉपिक आपका बच जाता है the shirt in the United States. अब जो ये फाइनल जो शर्ट बन चुका है आपका, ठीक है, जो आपका एक कॉटन से शुरू हुआ था अब फुल शर्ट बन चुका है, अब ये बिकने के लिए तैयार है, जो बायर ने खरीद लिया है जो यूनाइटेड स्टेट्स में। अब यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स के मेरे को कहानी देखते हैं। The number of shirts are on display at a large cloth shops in the United States are on a price of twenty six dollar, that is each shirt sells twenty six dollar around eighteen hundred rupees. अब ज़्यादातर अमेरिका में जाइए, अमेरिका में देखेंगे तो ये शर्ट्स क्या होंगे, लग चुके हैं दुकानों में। प्राइस टैग क्या है, छब्बीस डॉलर। छब्बीस डॉलर भारतीय रुपीज़ में कितना होगा, अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है। अट्ठारह सौ रुपये में एक शर्ट बिक रही है, ठीक है, एक शर्ट। सोच रहे हैं कितना मुनाफा कमाएंगे, अभी वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तीन सौ रुपये में इन्होंने शर्ट परचेज किया, ठीक है, तीन सौ रुपये में इन जो आपके जो बायर्स थे इन्होंने शर्ट परचेज किया, फॉरेन प्लेयर्स जो थे। स्टोरेज वगैरह का खर्चा आया दो सौ रुपये, एडवर्टाइजिंग का मान लीजिए चार सौ, एडवर्टाइजिंग ज़्यादा करते हैं ना ये, देखा नहीं आपने काफ़ी सारे एडवर्टीजमेंट्स अगर आप यूट्यूब वगैरह टीवी पे देखते होंगे शर्ट्स के भी आ जाते हैं, ठीक है, तो ये एडवर्टीजमेंट्स भी ज़्यादा करते हैं तो चार सौ रुपये उसमें लगे। अट्ठारह सौ रुपये में बेचा था, नौ सौ रुपये आपकी टोटल ये कॉस्ट आ गई, तीन सौ परचेज की, दो सौ स्टोरेज की और चार सौ रुपये एडवर्टीजमेंट की, और नौ सौ रुपये उन्होंने प्रॉफिट कमा लिया सिर्फ एक शर्ट पे। यानी अगर सौ शर्ट भी अगर ये बेचेंगे तो नब्बे हज़ार रुपये, ठीक है, ऑलमोस्ट अगर देखिएगा तो one twenty five, one twenty six dollar के आसपास, नहीं सॉरी बारह सौ के आसपास आपको डॉलर पड़ जाएगा, वन ट्वेंटी सिक्स सॉरी, ठीक है। तो अट्ठारह नौ सौ रुपये तो सिर्फ ये एक शर्ट में मुनाफा कमा रहे हैं। तो इस शर्ट में आपको दिख रहा है कि इतना तो आपका मान लीजिए सिर्फ है, और ये पूरा आपका प्रॉफिट है जो ये मार्केट प्लेयर्स ले जाएंगे। तभी तो ये कहते हैं कि हमें जितने कम से कम में आप दे सको शर्ट, मतलब एक मान लीजिए चलिए ज़ारा की शर्ट आपकी तीन सौ रुपये में खरीदी, फिर वो ज़ारा ने बेच दी अट्ठारह सौ रुपये में, और नौ सौ रुपये उसी शर्ट पे उन्होंने क्या किया, प्रॉफिट कमा लिया। क्योंकि ज़ारा इतनी बड़ी कंपनी तो उन्हें एडवर्टीजमेंट भी करना होगा, स्टोरेज का भी खर्चा, खर्चा उठाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब था। The garment exporter sold the shirt at, uh, 300 per piece. The cloth and other raw materials cost him rupees 100 per shirt. अब जो गारमेंट यहाँ पे आपने देख लिया, जो यूएस में जो बंदा है जो शर्ट बेच रहा है उसका प्रॉफिट नौ सौ रुपये। अब जो गारमेंट एक्सपोर्टर है वो देखिए प्रॉफिट कैसे कमाएगा। तीन सौ रुपये में, uh, सोल्ड the shirt, तीन सौ रुपये में उसने शर्ट बेची। The cloth and other raw material cost him hundred per shirt. अब जो देखिए जो क्लोथ है और जो बाकी के जो रॉ मटेरियल जो लगे थे Shirt बनाने में उसकी कॉस्ट आई थी आपकी सौ रुपये। The workers wages cost another twenty five rupees per month per shirt. पच्चीस रुपये पर Shirt पड़े थे आपको उसकी वेजेस की, वर्कर्स की, ठीक है, वेजेस जो देने थे वर्कर्स को पच्चीस रुपये पर Shirt के हिसाब से एवरेज लेके चलें। The cost of running his office came to, office चलाने का खर्चा पड़ा था पच्चीस रुपये पर Shirt. Can you calculate the profit per shirt for the garment exporter? डेढ़ सौ रुपये ये भी कमा रहा है प्रॉफिट मान के चलिए। तीन सौ रुपये में उसने बेचा, ठीक है, सौ रुपये पर Shirt को उसको क्लोथ और रॉ मटेरियल खरीदने का पड़ा, पच्चीस रुपये उसने वेजेस दिए वर्कर्स को पर Shirt, पच्चीस पर Shirt उसने दिए आपके रनिंग, ऑफिस को रन भी तो करना है, तो डेढ़ सौ ही हो गए, तीन सौ में से माइनस कर लीजिए तो डेढ़ सौ आपका गारमेंट एक्सपोर्टर भी मतलब पैसे उठा रहा है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जैसे जैसे देखिए मेहनत लगी सबसे ज़्यादा आपको कॉटन जो बना रहा है स्वप्ना को, ना के बराबर पैसे, वीवर्स की मेहनत लगी या क्लोथ बना रहे हैं ना के बराबर उन्हें मिल रहा है पैसे। बाकी जितने भी आ रहे हैं मर्चेंट्स तो पूछो ही मत, वो तो बिचौलिया हैं ही, ठीक है। तो फिर वो आप देखने को मिल जाता है कि वो इधर से भी पैसे मार रहे हैं, उधर से भी पैसे मार रहे हैं। बाकी जो आपका मोस्टली पैसे जो कमाते हैं वो गारमेंट एक्सपोर्टर्स हो गए। फिर जो आपका जो फाइनल जो Shirt सेल होती है वहाँ से, वहाँ का जो मालिक होता है बिजनेस का, तो ये आपको देखने को मिल रहा है। आगे चले हम, who are the gainers in the market. आखिर भाई साहब गेनर है कौन मार्केट में, ठीक है। इतने आपने तामझाम कर लिए, ठीक है। Shirt हमने कॉटन से शुरू की बनानी, कॉटन से बनी, बटन वटन लगा, जाके शॉप में गई, बिक गई छब्बीस डॉलर में, अट्ठारह सौ रुपए में, नौ सौ रुपये प्रॉफिट कमा लिया उस बिजनेसमैन ने, ठीक है। तो आखिर गेन कौन कर रहा है नजरों के सामने यार आपके गेन कौन कर रहा है आप सबको पता है। A chain of markets links the producer of cotton to buyer to the buyer at the supermarket. Buying and selling takes place a very step in the chain. ठीक है, एक चेन की तरह काम किया है, देखा आपने, एक चेन की तरह काम किया है ये। Let us recall who were the people who were involved in this process and selling. Did, uh, did they all gain as much? Uh, uh, आपने अगर देखिएगा स्वप्ना को कितने पैसे मिले थे, तीन हज़ार रुपये मिले थे चार क्विंटल के, क्योंकि हालत बुरी हो गई थी उसकी, ना के बराबर पैसे मिले थे। वीवर्स को कितने मिल रहे थे, चालीस हज़ार रुपये के तो उनके लूम लगा था, पावर लूम, अब बयालीस हज़ार रुपये साल का कमा रहे थे, यानी दो हज़ार रुपये, मतलब उनकी भी बैंड बज रखी है। फिर इसीलिए कोऑपरेटिव्स आते हैं, मर्चेंट्स ने उनकी भी बैंड बजा रखी थी, ठीक है। फिर गारमेंट एक्सपोर्टर्स अपना डेढ़ सौ रुपये प्रॉफिट मार ले रहे हैं, जो सेलर्स हैं वो आपका नौ सौ रुपये प्रॉफिट मार ले रहे हैं। तो यहाँ पे मोस्टली प्रॉफिट अगर आप देखिएगा, गेनर्स कौन कौन है यहाँ पे, गेनर्स हैं आपके जो सेल कर रहा है वो Shirt, जो सेलर है, फिर उसके बाद जो गारमेंट एक्सपोर्टर है, फिर उसके बाद जो मर्चेंट है, ये तीन जो हैं आपके ये गेन कर रहे हैं, ये जो पूरी प्रोसेस कर रही है। एंड लॉस किसका हो रहा है, लॉस हो रहा है उसका जिसने सबसे ज़्यादा मेहनत की है, आपका जिसने कॉटन बनाया है, कॉटन प्रोड्यूस किया है, फिर आपका जिसने क्लोथ तैयार किया है, तो इन्होंने मेहनत की पर इन्हें बहुत कम पैसा मिल रहा है। तो ये आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब मार्केट एंड इक्वालिटी, ये आया ना टर्म, ये पूरा देखिएगा तो आपकी किताब ही इक्वालिटी पे बेस्ड है, तभी तो आपका last chapter struggles for equality, ये भी हमें देखना, वो जानेंगे हम उसमें, ठीक है।
ये भी हम देखेंगे। The foreign business person made huge profits in the market. Foreign business person ने आपको पता ही है क्या जबरदस्त प्रॉफिट कमाया है। Compare to this the garment exporter made only moderate profit. Garment exporter ने भी देखिए प्रॉफिट कमाया है, पर उसके मुकाबले फॉरेन जो बिजनेसमैन था पर्सन, उससे उसके मुकाबले तो कम ही कमाया। On the other hand the earnings of the workers at the garment factory and barely enough to cover their day to day needs. ठीक है, इनको तो हम भूल ही गए। गवर्नमेंट, गारमेंट फैक्ट्री में जो वर्कर्स काम कर रहे हैं इनकी भी तो बैंड बजी, इनकी कौन सी सैलरी ज़्यादा थी, तो इनकी भी बैंड बजी और मेहनत ये भी कर रहे हैं, Shirt बना रहे हैं, बटन लगा रहे हैं, आयरन कर रहे हैं, ठीक है, सिलाई विलाई कर रहे हैं, तो मेहनत तो इनकी भी है। Similarly we saw the small cotton farmer and the weaver at Erode put in long hours of work hard. यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है इनइक्वालिटी देखने को मिल रही है। इरोड में जो आपके वीवर्स थे, फिर कॉटन जो प्रोड्यूसर्स थे, इनकी भी आपको हालत बुरी है, मेहनत ज़्यादा कर रहे हैं, कमाई कुछ है नहीं। But they did not get a fair price in the market for what they purchased. अब देखिए क्या हो रहा है, प्रोड्यूस्ड, फिर भी इन लोग को एक करेक्ट दाम नहीं मिल रहा है जो ये लोग उगा रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं। सॉरी दोस्तों अगर पीछे से आवाज़ आ रखी हो, ठीक है, गाना चला रखा है। The merchants और traders are somewhere in between, ठीक है, मर्चेंट्स और जो ट्रेडर्स हैं वो इनके बीच में ही हैं, बिचौलियाँ हैं ना, तो बीच में ही पड़े रहेंगे। Compare to the weavers they have earn more but it is still much less than the exporter. ठीक है, वीवर्स देखिए कुछ कमाते हैं पर एक्सपोर्टर के मुकाबले तो यहाँ पे still much less, much less नहीं भाई साहब, बहुत ही कम है वीवर्स जो कमाते हैं एक्सपोर्टर के मुकाबले। Thus not everyone gains equally in the market. हमें दिख रहा है कि मेहनत जिसकी ज़्यादा हो रही है, मतलब, अ, यहाँ पे मेहनत कितनी हो रही है पर फिर भी उन्हें मार्केट में इक्वालिटी नहीं, इक्वली नहीं मिल रहा है, इक्वल पैसा नहीं मिल रहा है। ठीक है, democracy is also about getting a fair wage in the market. Democracy क्या कहती है, जितना आप काम कर रहे हैं उस हिसाब से आपको एक फेयर वेज या फेयर जो आपका जो अमाउंट है वो आपको मिलना चाहिए बाजार से, मार्केट से। वेदर it is Kanta, Kanta की हमने स्टोरी पढ़ी थी जो एक मेड थी जैन साहब के यहाँ, फिर स्वप्ना की हमने पढ़ ली अभी जो कॉटन प्रोड्यूसर थी। If families don't earn enough how would they think of themselves as equal to others. अब देखिए इनकी जो फैमिली थी अगर ये अर्न नहीं कर पाएंगे, ठीक है, अर्न नहीं कर पाएंगे, जितना काम मेहनत कर रहे हैं उतना, उतना ही, उतना भी अगर अर्न नहीं कर पाएंगे, प्रॉफिट तो छोड़ दीजिए, लॉस में अगर जाएंगे तो फिर क्या फ़ायदा, कैसे कह सकते हैं हम कि इक्वली ट्रीट हो रहे हैं, इक्वालिटी एग्जिस्ट नहीं करती है तो market and equality, simple simple सी चीज़ें ही आपका आंखों के सामने है। इनइक्वालिटी हमें देखने को मिलेगी, इनइक्वालिटी हमें देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर था। और अच्छा थोड़ा सा एक और भी है। On one hand the market offers peoples opportunities for work and to be able to sell things that they grow, uh, grow और produce. It could be the farmer selling cotton, ठीक है, फार्मर्स कॉटन सेल कर रहा है, वीवर प्रोड्यूस कर रहा है cloth. On the other hand it is usually the rich and the powerful, ठीक है, get the maximum earnings from the market. इन लोगों को पैसे नहीं मिल रहे, वीवर जो, वीवर जो है, फिर या जो कॉटन जो प्रोड्यूस कर रहा है, पैसे तो कौन कमा रहा है, जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो पावरफुल लोग हैं, इन लोगों को ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं।
These are the people who have money and own the factories, the large shops, land holdings etcetera. इन्हीं के पास आपको factories, large shops, large land holdings वगैरह दिखेंगी। The poor have to depend on the rich and powerful for various things. They have to depend for loans. Loans पे निर्भर हैं। स्वप्ना ने लोन लिया था, ठीक है, एक स्मॉल फार्मर थी। For raw materials and marketing of their goods, raw materials पे, मार्केटिंग ऑफ their goods पे ये डिपेंड करती। वीवर्स, भाई साहब यार्न मिलेगा तभी तो कपड़े बनाएंगे। पुटिंग आउट सिस्टम देखा था हमने। The most often for employment workers at garment factory, employment, ठीक है, जो वर्कर्स काम कर रहे गारमेंट फैक्ट्री में उनकी भी बैंड बहुत धज्जियां उड़ रखी हैं, ठीक है। Because of this dependence the poor are exploited in the market. इसी डिफरेंस के आधार पर जो पुअर हैं वो एक्सप्लॉइट किए जाते हैं मार्केट में, ठीक है। There are ways to overcome these such as forming cooperative. अब क्या तरीका है आपको इससे ऊपर आने से कि आपको कुछ कम से कम मुनाफा हो? कोऑपरेटिव्स बना लिया उन्होंने, हमने देखा था वीवर्स ने अपना कोऑपरेटिव्स बनाया था, फिर वो यार्न भी खुद खरीद रहे हैं, सेल भी खुद ही कर रहे हैं क्लोथ, तो मतलब प्रॉफिट ही प्रॉफिट, ठीक है। Ensuring their laws are followed strictly. In the last chapter we will read about how one such fish worker cooperative was started on the Tawa river. तवा मत्स्य संघ हम पढ़ेंगे, इनकी स्टोरी है तवा मत्स्य संघ, ठीक है। मज़ेदार चैप्टर होगा आपका स्ट्रगल्स फॉर इक्वालिटी का, और बहुत ही अमेजिंग चैप्टर है वो। तो लास्ट चैप्टर में हम देखेंगे फिश वर्कर्स ने आखिर कैसे कोऑपरेटिव बनाई तवा रिवर के आसपास। तो ये बड़ा मज़ेदार चैप्टर होगा। और इसी के साथ ये आप देख सकते हैं बड़ी-बड़ी दुकानों में ऐसे आपको कपड़े देखने को मिल जाते हैं। फिर जहाँ पे आप देखते हैं ओ ये Shirt अच्छी नहीं लगी, नहीं खरीदेंगे, दूसरी अच्छी नहीं लगी, नहीं खरीदेंगे। ज़रा सा अगर ये Shirt अगर हम उठा के देख रहे हैं, एक बार सोच लें कि यार इसको बनाने में कितना मेहनत लगा है ना, तब आपको पता चलेगा कि ये जो प्लेयर्स हैं कितनी मतलब मार्केट एक चेन की तरह तो काम कर रही है, पर इक्वालिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। एक चेन क्रिएट है पर इक्वालिटी नहीं है, इनइक्वालिटी है, ये याद रखिएगा। फिनिश फिनिश फिनिश, आपका आज का चैप्टर हुआ फिनिश। हमने बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ सीखा और बहुत कुछ समझा। कल हम करेंगे आपका स्ट्रगल्स फॉर इक्वालिटी। इक्वालिटी के लिए स्ट्रगल तो करना ही पड़ता है यार, ठीक है। आपको अगर लग रहा है कि आप इनइक्वल ट्रीट हो रहे हैं तो हाथ में कोई थाली में प्लेट में सजा के तो देगा नहीं जिसमें लिखा होगा कि इक्वालिटी। इक्वालिटी छीननी पड़ती है, अपना दम लगाओ, जोर लगाओ, वही हम चीज़ देखेंगे आपका नेक्स्ट चैप्टर में। अमेजिंग चैप्टर होगा, मज़ेदार चैप्टर होगा। I hope आपको मज़ा आया होगा इस लेसन से, इस चैप्टर से, इस वीडियो में बहुत कुछ आपको जानने को मिला। A shirt in the market, shirt in the market मतलब एक Shirt की जर्नी से हमने इक्वालिटी को समझ लिया, मार्केट को समझ लिया, ठीक है, बहुत चीज़ें हमने समझ ली। तो बहुत अच्छा चैप्टर था। तो मुझे उम्मीद है यार इतना अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब तो बनता है। Knowledge Castle को यार सब्सक्राइब कीजिए, बहुत ऊंचाइयों तक लेके जाना है इस चैनल को। सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिए, फीडबैक दीजिए कि आपको ये चैप्टर कैसे अच्छा लग रहा है, अच्छा लगा या नहीं लगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थोड़ी सी मदद आपको आपकी जो है वो बहुत खुशी दे देगी मेरे को। बहुत मेहनत लगी है लेक्चर बनाने में, तो इतना तो हकदार हूँ आपसे सिर्फ बोलने का, कर तो सकता नहीं हूँ, आपकी मर्जी होगी आप सब्सक्राइब कीजिए नहीं कीजिए, पर बोल तो सकता हूँ ना यार, रिक्वेस्ट कर सकता हूँ ना। सब्सक्राइब कीजिएगा यार, अपना सपोर्ट दिखाइएगा। आज का लेक्चर फिर हम यहीं ख़त्म करते हैं। Thanks for watching this video lecture. God bless you all. Jai Hind.